Hello everyone, welcome you all in our YouTube channel NAMDEV ACADEMY. स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल NAMDEV ACADEMY में। तो आइए आज हम बात करेंगे 4 जुलाई 2018 की जो करंट अफेयर्स है उसके बारे में बात करेंगे। बट देखिए अपना पैटर्न कुछ इस प्रकार चलेगा कि सबसे पहले पांच क्वेश्चंस की क्विज करेंगे जो कि पिछले क्विज के पिछले जो करंट अफेयर्स के वीडियो थे उनके क्वेश्चंस होंगे। नेक्स्ट हम करेंगे आज के यानी कि 4 जुलाई के जो करंट अफेयर्स है उसके क्वेश्चंस को यहाँ डिस्कस करेंगे और उसके बाद में एक राज्य को यहाँ पे डिस्कस करेंगे, तो एक स्टेट हम कराएंगे, ठीक है। तो इसलिए वीडियो को देखिएगा, इस शुरू से अंत तक देखिएगा, क्योंकि ताकि अगर आप शुरू से अंत तक देखोगे तो आपकी एक भी चीज़ मिस नहीं हो पाएगी, कोई क्वेश्चन मिस नहीं हो पाएगा, प्लस जो लास्ट में जो स्टेट डिस्कस कराते हैं वो भी मिस नहीं हो पाएगा, क्योंकि ये जो स्टेट है ना इससे देखिए स्टैटिक जीके के क्वेश्चंस बनते हैं। तो इसलिए वीडियो को शुरू से अंत तक देखिएगा ताकि सारी चीज़ें कवर हो जाए और एग्जाम में कोई भी चीज़ छूट ना पाए। तो चलो वीडियो स्टार्ट करते हैं। देखिए गाइस, अभी तक अगर आपने हमारे चैनल NAMDEV ACADEMY को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी हमारे चैनल NAMDEV ACADEMY को सब्सक्राइब कर ले और साथ ही घंटे के चिन्ह को दबा लीजिए, जिससे आपको लेटेस्ट वीडियो के अपडेट्स मिलते रहेंगे। और गाइस एक इम्पोर्टेंट चीज़ है कि देखिए आपको जिस भी प्रकार के वीडियोस चाहिए वो आप हमें मतलब कमेंट में बता दीजिए करें, जो भी कमेंट कर दिया करें कि भाई किस टाइप के चाहिए, कि भाई जैसे राजस्थान जीके के चाहिए यानी कि LDC की तैयारी कर रहे हो या फिर आरआरबी की कर रहे हो, जिस टाइप की भी जो भी वीडियोस चाहिए उनकी जो भी डिमांड हो सब यहाँ कमेंट में बता दिया करो, ताकि जो चीज़ें हमें पता चलेगा कि भाई ये डिमांड है उन्हीं पे हम और ज़्यादा अच्छे अच्छे वीडियोस ला पाएंगे। तो चलो स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। देखते हैं आज की क्विज का हमारा पहला क्वेश्चन क्या है। तो देखिए यहाँ पहला क्वेश्चन जो दिया गया है वो हमें दिया गया है कि देखिए क्विज है तो क्विज का पहला क्वेश्चन जो दिया गया है गाइस वो दिया गया है कि हाल ही में किस आयोग ने प्रथम डेल्टा रैंकिंग जारी की है। तो हमें उस आयोग का नाम बताना है जिसने प्रथम डेल्टा रैंकिंग जारी की है। तो गाइस ये प्रथम डेल्टा रैंकिंग है ये जारी की गई है नीति आयोग के द्वारा। किसने की है? नीति आयोग ने। तो यहाँ क्या आंसर हो जाएगा? नीति आयोग हमारा आंसर हो जाएगा। देखिए अभी ये इस चीज़ के बारे में जो डिस्कशन है वो हम कल के जो करंट अफेयर्स का वीडियो था उसमें अच्छे से एक्सप्लेनेशन किया है, तो अगर अभी तक आपने वो नहीं देखा है तो वो आप देख सकते हैं। तो चलो बढ़ते हैं इसी के साथ नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन जो दिया गया है वो दिया गया है कि फ्रांस में आयोजित ये गोल्डन ग्लोब रेस 2018 है, इसका इसमें जो भारत की तरफ से जो प्रतिनिधित्व करेंगे वो कौन करेंगे, ये हमारा क्वेश्चन है नेक्स्ट, ठीक है। क्या क्वेश्चन है? क्वेश्चन है कि फ्रांस में आयोजित गोल्डन ग्लोब रेस 2018 में भारत का प्रतिनिधित्व कौन कर रहे हैं, तो उनका हमें नाम बताना है। तो देखिए जो नौसेना कमांडर हैं वो भारत की ओर से प्रतिनिधित्व करेंगे। तो क्या आंसर हो जाएगा? ए हमारा यहाँ पे आंसर हो जाएगा। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्या क्वेश्चन दे रखा है। तो देखिए हमें क्वेश्चन दिया गया है नेक्स्ट कि किस भारतीय अभिनेता को लंदन इंडिया फिल्म फेस्टिवल 2018 है, इसमें आइकॉन अवार्ड से सम्मानित किया गया है। क्या है क्वेश्चन कि भाई कौन सा भारतीय अभिनेता है जिसको लंदन इंडियन फिल्म फेस्टिवल 2018 है, इसमें आइकन अवार्ड के लिए सम्मानित किया गया है। <clears throat> तो गाइस ये किया गया है इरफान खान को। किसको किया गया? इरफान खान को इसके लिए जो आइकॉन अवार्ड है इसके लिए सम्मानित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं गाइस। तो देखिए यहाँ नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये सारे के सारे, तो इसलिए ध्यान से देखिएगा सबको। देखिए क्या क्वेश्चन है, क्वेश्चन है कि regional integrated multi hazard early warning system है, इनके साथ में जो इसके साथ जो समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं वो किसने किए हैं। तो जो ये regional integrated multi hazard early warning system के साथ में जो समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं वो किए हैं उड़ीसा ने। तो क्या आंसर हो जाएगा यहाँ पे? उड़ीसा हमारा आंसर हो जाएगा। तो देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया गया है। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। तो क्या है क्वेश्चन, क्वेश्चन ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसके बारे में मैंने अच्छे से एक्सप्लेन कर रखा है जो इससे पहले की जो करंट अफेयर का वीडियो है उसमें, तो वो आप देख लीजिएगा। देखो क्या क्वेश्चन है कि हाल ही में जो स्विस नेशनल बैंक है इसके द्वारा जो सर्वे हुआ है उसके मुताबिक जो स्विस बैंक है इनमें जमा पैसों के मामलों में भारत की कौन सी कौन सा स्थान भारत का रहा है, ठीक है, ये है क्वेश्चन। फिर से समझिए, क्वेश्चन है कि हाल ही में स्विस नेशनल बैंक द्वारा जारी सर्वे के मुताबिक स्विस बैंक में पैसा जमा जो जमा पैसा है उसके मामले में देखा जाए तो भारत का कौन सा स्थान है। तो इसमें भारत का स्थान है तेहत्तरवां स्थान। तो ये पोजीशन भारत की रही है सेवेंटी थर्ड पोजीशन। तो अब देखिए बात करते हैं गाइस फर्स्ट पोजीशन की। तो फर्स्ट पोजीशन रही है यूके की और सेकंड पोजीशन रही है यूएस की, और जो थर्ड पोजीशन की बात करें तो थर्ड पोजीशन रही है वेस्ट इंडीज की। तो देखिए ये थे हमारे क्विज के आज के पांच क्वेश्चन जो हमने कर लिए हैं। अब बढ़ते हैं आज की जो करंट अफेयर्स है उसकी ओर बढ़ते हैं। तो देखिए आज की जो करंट अफेयर है 4 जुलाई 2018 की जो करंट अफेयर है उसका पहला क्वेश्चन क्या दिया गया है। तो देखिए गाइस हमें पहला क्वेश्चन जो दे रखा है वो दे रखा है कि ऑनलाइन कानूनी अनुपालन प्रणाली है इसको अपनाने वाला पहला पीएसयू कौन सा बना है। तो जो ये ऑनलाइन कानूनी अनुपालन प्रणाली है इसको अपनाने वाला पहला पीएसयू बना है एनआरएल। तो क्या आंसर हो जाएगा यहाँ पे? ए हमारा आंसर हो जाएगा कि जो ये एनआरएल पीएसयू है ये पहला पीएसयू बन गया है ऑनलाइन कानून अनुपालन प्रणाली को अपनाने वाला। बात करते हैं गाइस ये जो एनआरएल है इसकी फुल फॉर्म क्या है? तो देखिए इसकी फुल फॉर्म है नुमालीगढ़ रिफाइनरी लिमिटेड। ठीक है, बढ़ते हैं इसी के साथ नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो देखिए यहाँ नेक्स्ट क्वेश्चन जो दिया गया है वो दिया गया है कि जो ये सुंदरी नंदा है, सुंदरी नंदा को कहाँ का महानिदेशक के रूप में नियुक्त किया गया है? तो ये हमें बताना है कि भाई सुंदरी नंदा है इनको किस जगह का महानिदेशक के रूप में इनको नियुक्त किया गया है। तो सुंदरी नंदा को पुदी पुदुचेरी है, पुदुचेरी इसका महानिदेशक नियुक्त किया गया है। अब गाइस बात करते हैं कि जो ये सुंदरी नंदा है ये पुदुचेरी की पहली महिला डीजीपी के रूप में इनको चुना गया है। और ये किसकी जगह लेंगी गाइस? ये जगह लेंगी एस के गौतम है, उनकी जगह ये लेंगी। बढ़ते हैं इसी के साथ नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है वो हमें दिया गया है कि दिल्ली एवं जो क्रिकेट संघ है डीडीसीए है, इसके जो नए अध्यक्ष के रूप में जिन्हें चुना गया है उनका नाम क्या है? तो दिल्ली एवं क्रिकेट संघ डीडीसीए के जो नए अध्यक्ष के रूप में चुने गए हैं वो चुने गए हैं रजत शर्मा। तो क्या आंसर हो जाएगा? बी हमारा यहाँ पे आंसर हो जाएगा। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन जो दे रखा है वो है कि हाल ही में जो ये जेजी नादकर्णी है इनका निधन हो गया है। तो जो ये जेजी नादकर्णी है इनका संबंध किससे था? ठीक है, तो इनके संबंध था नौसेना से। किससे? नौसेना से। तो क्या आंसर हो जाएगा? बी हमारा यहाँ पे आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट बात करते हैं गाइस ये कितने वर्ष के थे? तो ये थे 86 इयर्स के। ठीक है, बढ़ते हैं इसी के साथ नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो देखिए यहाँ पे जो नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है वो दिया गया है कि किसको केंद्रीय सतर्कता, ये जो कौन है उनका नाम बताना है जिन्हें केंद्रीय सतर्कता आयोग सीबीसी है। देखो यहाँ बी नहीं होगा, सीवीसी होगा। ठीक है, तो ये बी गलती से प्रिंट हो गया, देखो सीवीसी। ठीक है, तो क्या है ध्यान से समझिए, क्वेश्चन है कि किसको केंद्रीय सतर्कता आयोग के सचिव के रूप में चुना गया है। तो जो केंद्रीय सतर्कता आयोग है इसके सचिव के रूप में चुना गया है अलका तिवारी को। तो क्या आंसर हो जाएगा यहाँ पे? ए हमारा आंसर हो जाएगा। गाइस बात करते हैं सीवीसी की, जिसकी फुल फॉर्म है केंद्रीय सतर्कता आयोग। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? तो देखिए इसका हेडक्वार्टर है न्यू दिल्ली के अंदर। कहाँ पे है? न्यू दिल्ली के अंदर इसका हेडक्वार्टर है। और बात करते हैं इसकी स्थापना की, तो देखिए इसकी स्थापना हुई फेब 1964 में। कब हुई?
फेब 1964 में इसकी स्थापना हुई है। तो देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया गया है। तो यहाँ नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं तो नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है कि देखिए एक सेकेंड, हाँ, कि किस भारतीय खिलाड़ी को ICC cricket hall of fame में शामिल किया है। तो जो ये ICC cricket hall of fame है इसमें शामिल किया गया है, उन भारतीय खिलाड़ी का हमें नाम बताना है। तो गाइस ये किया गया है राहुल द्रविड़ को। तो क्या आंसर हो जाएगा यहाँ पे? ए हमारा आंसर हो जाएगा कि जो ये राहुल द्रविड़ है इनको ICC cricket hall of fame में शामिल किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो देखिए यहाँ पे जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो है कि इकलौते कमांडर का क्या नाम है जो एशिया के गोल्डन ग्लोब रेस के लिए आमंत्रित हुए हैं। तो देखो क्विज में भी एक क्वेश्चन था, तो ये है, इनका नाम है अभिलाष टोमी। क्या नाम है? अभिलाष टोमी। और ये कौन है? ये नौसेना कमांडर हैं, ठीक है। तो ये हमने देख लिया, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि जो ये अभिलाष टोमी है ये इकलौते कमांडर हैं जिनको एशिया के ये गोल्डन ग्लोब रेस है इसमें आमंत्रित किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो देखिए यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है, ये दिया गया है कि किसने धनलक्ष्मी बैंक है इसके प्रबंधक निदेशक और सीईओ के रूप में पदभार संभाला है। तो धनलक्ष्मी बैंक है इसके प्रबंधक निदेशक और सीईओ के रूप में जिन्होंने पदभार संभाला है उनका नाम है टी लता। क्या नाम है? टी लता। तो क्या आंसर हो जाएगा? ए हमारा यहाँ पे आंसर हो जाएगा। गाइस बात करते हैं यहाँ पे धनलक्ष्मी बैंक की बात हुई है, तो यहाँ पे जो धनलक्ष्मी बैंक के एडिशनल फैक्ट्स है वो देखते हैं। देखिए सबसे पहले बात करते हैं कि जो ये धनलक्ष्मी बैंक है इसका फॉर्मेशन कब हुआ है, यानी कि इसकी स्थापना कब हुई। तो इसकी स्थापना हुई 1927 में। कब हुई? 1927 में। नेक्स्ट बात करते हैं गाइस इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है। तो देखिए नोट डाउन कीजिए, इसका हेडक्वार्टर है थ्रीसूर केरला में इसका हेडक्वार्टर है। नेक्स्ट बात करते हैं इसकी टैगलाइन क्या है। जो धनलक्ष्मी बैंक है इसकी टैगलाइन है तन मन धन, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं अब। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ जो दिया गया है हमें वो दिया गया है कि किसको steel authority of India SAIL, देखिए ये S A I L SAIL, तो किसको steel authority of India SAIL का सीएमडी के रूप में नियुक्त किया गया है। तो सेल का जो सीएमडी के रूप में नियुक्त किया गया है वो किया गया है सरस्वती प्रसाद को। तो क्या आंसर हो जाएगा? ए हमारा यहाँ पे आंसर हो जाएगा। गाइस बात करते हैं सेल की, तो देखिए सेल की फुल फॉर्म आपने देखी ली, क्वेश्चन में ही है स्टील अथॉरिटी ऑफ इंडिया। और बात करते हैं इसके फॉर्मेशन की, इसकी स्थापना जो हुई है 19 जनवरी, देखो कब हुई है, 19 जैन 1954 को इसकी स्थापना हुई है। ठीक है, बात करते हैं गाइस जो ये सेल है इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है। ठीक है, तो देखिए ये हमने देख लिया। सेल के हेडक्वार्टर की बात करते हैं तो इसका हेडक्वार्टर है कोलकाता में। कहाँ पे है? कोलकाता में इसका हेडक्वार्टर है। तो अब देखते हैं इसी के साथ नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया गया है। तो देखिए यहाँ जो नेक्स्ट क्वेश्चन दे रखा है वो दे रखा है कि हाल ही में मैक्सिको है इसके नए राष्ट्रपति के रूप में किसे नियुक्त किया गया है। तो मैक्सिको के जो नए राष्ट्रपति नियुक्त किए गए उनका नाम है एंड्रेस मैनुअल लोपेज ओब्राडोर। क्या है? एंड्रेस मैनुअल लोपेज ओब्राडोर इनका नाम है। इनको मैक्सिको के नए राष्ट्रपति के रूप में नियुक्त कर लिया है। अब देखिए गाइस इनको टोटल 53% इनको वोट मिले हैं। ठीक है, तो ये हमने देख लिया। अब बात करते हैं यहाँ पे मैक्सिको की बात हुई है गाइस, ये हमने देख लिया, ये इसके नए राष्ट्रपति चुने। मैक्सिको की बात करते हैं तो मैक्सिको की जो राजधानी है वो है मैक्सिको सिटी और जो करेंसी है, मुद्रा है, वो है मैक्सिकन पीसो, इसकी करेंसी है, मुद्रा। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया गया है। तो देखिए एक सेकेंड, नेक्स्ट क्वेश्चन जो हमें दे रखा है वो है कि देश का जो पहला कड़ी मेला है वो कौन से राज्य में स्थापित करेगा। तो जो क्या क्वेश्चन है कि देश का पहला, देखिए यहाँ पे ये गलती से बहुत गलती हो रही है, क्या है, खादी है, सॉरी है ना। देखिए मैं यहाँ लिख देती हूँ खादी, तो यहाँ लिख लीजिएगा क्या है कि देश का पहला जो खादी मेला है ये कौन सा राज्य स्थापित करेगा। तो गाइस जो देश का पहला खादी मेला है ये स्थापित करेगा झारखंड। कौन करेगा? झारखंड। तो ध्यान से नोट डाउन कर लेगा, कर लीजिएगा गाइस, ये छोटी सी जो मिसप्रिंट हुई है इसको कि जो देश का पहला खादी मेला है ये जो झारखंड है इसके द्वारा स्थापित किया जाएगा। अब बात करते हैं झारखंड की, तो झारखंड के जो मुख्यमंत्री वो है रघुबर दास और जो गवर्नर राज्यपाल है वो है द्रौपदी मुर्मू। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया गया है। तो देखिए यहाँ नेक्स्ट क्वेश्चन जो दिया गया है वो है कि यूनाइटेड इंडिया इंश्योरेंस के नए निदेशक और जो जीएम है वो कौन बने हैं। तो यूनाइटेड इंडिया इंश्योरेंस के नए निदेशक और जो जीएम बने हैं उनका नाम है केबी विजय श्रीनिवास। तो क्या आंसर हो जाएगा? बी हमारा यहाँ पे आंसर हो जाएगा। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया गया है। तो यहाँ जो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात की गई है वो की गई है कि मलेशिया ओपन बैडमिंटन का जो एकल खिताब जीता है वो किसने जीता है। तो गाइस मलेशिया ओपन बैडमिंटन का जो एकल खिताब जीता है वो जीता गया है ली चोंग वे के द्वारा। किसने? ली चोंग वेई है, इन्होंने मलेशिया का ओपन बैडमिंटन का जो एकल खिताब है वो इन्होंने जीत लिया है। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया गया है। तो यहाँ जो नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ध्यान से देखिएगा ये क्वेश्चन।
क्वेश्चन है कि हाल ही में विंबलडन टेनिस टूर्नामेंट है ये किस शहर में शुरू हुआ है? ठीक है, तो देखिए विंबलडन टेनिस टूर्नामेंट है ये शुरू हुआ है लंदन में। कहाँ पे हुआ है ये? लंदन में ये शुरू हुआ है। तो क्या आंसर हो जाएगा? बी हमारा यहाँ पे आंसर हो जाएगा। अब बात करते हैं गाइस गाइस ये विंबलडन टेनिस टूर्नामेंट है इसका ये कौन सा एडिशन है संस्करण? तो इसका जो ये है एडिशन 132वां एडिशन। ठीक है, अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया गया है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन कह रहा है कि बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज है बीएसई, इसने कमोडिटी बाजार विकसित करने के लिए किसके साथ में करार किया है? तो जो ये बीएसई ने करार कर लिया है बीएमई के साथ में। तो जो बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज है इसने कमोडिटी बाजार है उसको विकसित करने के लिए बीएमई के साथ में करार कर लिया है। अब ये दोनों मिलके जो कमोडिटी बाजार है उसको विकसित करेंगे। तो गाइस अब बात करते हैं बीएसई की। बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज है वो एशिया का सबसे बड़ा बॉम्बे सबसे बड़ा स्टॉक एक्सचेंज है। और बात करते हैं इसकी हेडक्वार्टर की, तो इसका जो हेडक्वार्टर है वो है मुंबई में। कहाँ पे? मुंबई में इसका हेडक्वार्टर है। बात करते हैं गाइस जो ये बीएसई है इसकी स्थापना कब हुई? तो इसकी स्थापना हुई है 1875 में। तो ये हमने देख लिया। तो गाइस इसी के साथ आज के हमारे करंट अफेयर के क्वेश्चंस कंप्लीट होते हैं। तो देखिए पांच क्वेश्चन हमने क्विज के देखे, पंद्रह क्वेश्चन आज के करंट अफेयर्स के हो गए, टोटल मिला के बीस क्वेश्चंस हो गए हैं। तो देखिए बीस क्वेश्चंस कितने जल्दी आपके तैयार हो गए। तो अब बारी किसकी है? अब बारी है एक राज्य डिस्कस करेंगे। किसकी? राज्य की। ठीक है, तो स्टेट है एक, वो हम डिस्कस करेंगे। तो चलो देखते हैं आज का हमें क्या स्टेट दिया गया है। तो देखिए गाइस अगर वीडियो पसंद आ रहा है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए और जितना अपने फ्रेंड्स को शेयर कीजिए। और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल NAMDEV ACADEMY को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही घंटे के चिन्ह को दबा लीजिए जिससे आपको लेटेस्ट वीडियो के अपडेट्स मिलते रहेंगे। तो आइए देखते हैं आज का हमारा स्टेट क्या है। तो गाइस आज हम बात करेंगे झारखंड के बारे में। तो झारखंड से झारखंड से रिलेटेड जो भी इम्पोर्टेंट फैक्ट्स हैं वो सारे के सारे हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले बात करते हैं गाइस, स्टेट तो हमें दे रखा है झारखंड। अब बात करते हैं जो झारखंड है इसकी राजधानी कौन सी है? तो इसकी राजधानी है रांची। और जो झारखंड में सबसे बड़ा शहर है वो है जमशेदपुर। ठीक है, अब बात करते हैं कि जो झारखंड है उसमें टोटल जिले कितने हैं? तो गाइस इसके अंदर टोटल जिले हैं चौबीस। कितने हैं? चौबीस। नेक्स्ट हम इसमें बात करते हैं कि जो ये झारखंड है इसके जो गवर्नर कौन है? तो इसके गवर्नर है द्रौपदी मुर्मू। और झारखंड के अगर सीएम की बात की जाए, चीफ मिनिस्टर यानी कि मुख्यमंत्री, तो वो है रघुबर दास जो कि बीजेपी के हैं। नेक्स्ट हम देखते हैं कि जो झारखंड है इसका, देखिए एक सेकंड, जो झारखंड है इसका जो हाई कोर्ट है वो कौन सा है? तो वो है इसके झारखंड का जो हाई कोर्ट है उसका नाम है झारखंड हाई कोर्ट, इसका नाम है। नेक्स्ट बात करते हैं कि इसकी जो ऑफिशियल लैंग्वेज है तो वो कौन सी है? तो गाइस जो झारखंड है इसकी जो ऑफिशियल लैंग्वेज है वो है हिंदी। हिंदी इसकी ऑफिशियल लैंग्वेज है, किसकी? झारखंड की। तो चलो देखते हैं नेक्स्ट क्या दिया गया है इसमें। तो देखिए नेक्स्ट बात करते हैं कि झारखंड की फॉर्मेशन, स्थापना कब हुई? तो झारखंड का जो फॉर्मेशन हुआ, स्थापना हुई, वो ही 15 नवंबर 2000 को, 15 नवंबर 2000 को इसकी स्थापना हुई। नेक्स्ट बात करते हैं कि जो झारखंड है उसका स्टेट एनिमल यानी हिंदी में बोले तो राज्य पशु कौन सा है? तो झारखंड का जो राज्य पशु है वो है एलिफेंट, हाथी, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं कि झारखंड है, झारखंड का जो स्टेट बर्ड है यानी कि राज्य पक्षी है वो कौन सा है? तो वो है कोयल। और जो राज्य ट्री है, इस मतलब कि राज्य पेड़ है, वृक्ष है, वो किसका है? शाल का, यानी कि स्टेट ट्री है वो कौन है? साल, साल है वो स्टेट ट्री है। नेक्स्ट बात करते हैं गाइस, झारखंड का स्टेट फ्लावर कौन सा है यानी राज्य फूल है तो वो है पलाश, ठीक है। अब नेक्स्ट यहाँ बात करते हैं इंपॉर्टेंट जो चीज़ें हैं जिनसे स्टैटिक जीके के क्वेश्चन बनने के हंड्रेड परसेंट चांस होते हैं, तो वो होते हैं फोक डांस से। तो देखिए फोक डांस की बात करते हैं गाइस, तो फोक डांस है झारखंड के जो फोक डांस है इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट वो कौन से? एक तो देखो संथल डांस हो गया, झूमर डांस हो गया, छऊ डांस हो गया, ये तीन है, तीन सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। बाकी कौन सा है? देखो पैका डांस, फगुआ डांस और भेजा डांस, तो ये सारे के सारे किसके हैं? ये है झारखंड के। एक बार फिर से देख लेते हैं। देखिए ये तो ये संथल, छऊ और जो ये झूमर है, ये तीन तो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और इन्हीं के साथ में और कौन से बच गए जो इसके फोक डांस है? वो है पैका, फागुआ और भेजा, ठीक है। अब देखते हैं गाइस, ये चीज़ हमने देख ली है। तो अब बात करते हैं झारखंड में जो इम्पोर्टेंट, जो बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण जो नेशनल पार्क है वो कौन सा है? तो गाइस वो है बेतला नेशनल पार्क। और देखिए इसको आप किस तरह से याद कर सकते हैं, जो एम एस धोनी है वो कहाँ के रहने वाले हैं? झारखंड के, ठीक है। अब बैट, बैट क्या हो गई भाई? बैट मतलब बल्ला हो गया। तो वो देखिए कितनी अच्छी गेंदबाजी वो करते हैं। तो ऐसे इसको याद कर सकते हैं कि झारखंड के लोगों ने धोनी के लिए बैट लगाई, शर्त लगाई कि भाई वो इतने रन बनाएगा, इतने रन बनाएगा, इस प्रकार से। तो इस प्रकार से आप टूटी फूटी कोई भी ट्रिक बना के आप याद कर सकते हैं ताकि चीज़ें आपके दिमाग में सेट हो जाए। तो देखिए गाइस, ये था हमारा आज का करंट अफेयर, जिसमें हमने सबसे पहले पांच क्वेश्चन क्यूज के डिस्कस कर लिए, पंद्रह क्वेश्चन करंट अफेयर्स के डिस्कस कर लिए और साथ में एक स्टेट हमने यहाँ डिस्कस कर लिया है। तो आई होप कि गाइस ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। और देखिए वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को जितना हो अपने फ्रेंड्स के पास शेयर कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए। और हमारे चैनल को अभी तक अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी हमारे चैनल NAMDEV ACADEMY को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही घंटे के चिन्ह को दबा लीजिए, जिससे आपको लेटेस्ट वीडियो के अपडेट्स मिलते रहेंगे। और गाइस एक इम्पोर्टेंट चीज़ का ध्यान रखिएगा, देखो आपको जिस भी प्रकार के वीडियोस चाहिए, जिस भी चीज़ की आप तैयारी कर रहे हैं तो वो आप हमें कमेंट सेशन में बता दीजिए करें, ताकि उन्हीं के आधार पे जो आपकी डिमांड होगी उन्हीं के बेसिस पे हम और अच्छे अच्छे वीडियोस आपके लिए ला पाएंगे। तो चलो वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। गाइस बात करते हैं इसके पीडीएफ की, तो जो इसकी जो पीडीएफ है वो TELEGRAM ग्रुप पे आपको मिल जाएगी। तो ये TELEGRAM ग्रुप, TELEGRAM लिंक है और जो फेसबुक लिंक है दोनों हमने वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, तो वहाँ से आप हमारे फेसबुक पेज को लाइक कर सकते हैं और जो हमारा TELEGRAM ग्रुप है उसको आप ज्वाइन कर सकते हैं और वहाँ से आप पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। Thank you for watching this video.